Hello everyone and welcome to English Saga. आज के लेसन में हम सीखेंगे daily conversation में यूज़ होने वाले questions. इस पे मैं एक वीडियो पहले ही बना चुकी हूँ और मैंने daily conversation सेंटेंसेस पे भी एक वीडियो बनाई है। लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा और ऊपर आई बटन में भी होगा। हम आज डेली कॉन्वर्सेशनल questions की सेकेंड पार्ट सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन मेरे यानी राशि के साथ। जैसा कि मैंने आपको पिछले लेसन में बताया ही था कि हमें बातचीत शुरू करने से पहले कॉन्वर्सेशन शुरू करने में क्वेश्चन तो पूछना पड़ेगा ही ना, तो हम वही क्वेश्चन सीखेंगे। 15 क्वेश्चंस पहली वीडियो में सिखा दिए हैं और 15 मैं आज और सिखाऊंगी। अगर आपको ये लेसन अच्छा लगेगा तो मैं इसकी सीरीज़ कंटिन्यू करूँगी। नंबर वन, अगर आप किसी से पूछ रहे हैं, बातचीत स्टार्ट कर रहे हैं, तो उससे ये पूछिए कि उसको सबसे ज़्यादा विज़िट करना क्या पसंद है, कि कभी आप एक दूसरे से मिलें, घूमने जाएं, तो आप उसको इम्प्रेस करने के लिए उस जगह पे ले जाएं। तो हम कैसे पूछेंगे ये? What place do you like to visit the most? सबसे ज़्यादा तुम्हें कौन सी जगह पे जाना पसंद है? अगर आपको सामने वाले का बर्थडे पूछना है कि कब आता है, तो हम कहेंगे व्हेन इज़ योर बर्थडे? सबसे सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप किसी दुकान पे गए हैं और आपको उनसे पूछना है कि यहाँ पे किचन वेयर का या हाउस होल्ड का सामान मिलता है, किचन वेयर मतलब जो किचन के बर्तन होते हैं, तो आप पूछेंगे do you sell household items here? क्या तुम यहाँ पे घरेलू चीज़ें भी बेचते हो? जैसे मान लीजिए ग्लास हो गया, मिक्सी हो गई, ये होते हैं किचन वेयर और हाउस होल्ड वेयर्स भी बोलते हैं हम इनको। अब जैसा कि आपको पता है कि लॉकडाउन था, इंटरनेट कनेक्शन बहुत दिक्कत कर रहा था, तो हम क्या पूछेंगे अगर हम फ़ोन मिला के उनको कस्टमर केयर पे पूछ रहे हैं, what's wrong with this internet connection? Internet connection के साथ क्या खराबी है? अगर आप किसी से गुस्सा हैं और वो आपको बार बार कॉल कर रहे हैं, फ्रस्ट्रेशन में हैं आप, तो थोड़ी english बोल दीजिए, आपका इम्प्रेशन अच्छा जमता है, पता लगता है कि हाँ भाई सामने वाला तो आप बहुत गुस्से में है। Why did you call me? तुमने मुझे फ़ोन किया क्यों? अगर तो आपको सिंपल भी बोलना है तो भी आप एक्सप्रेशन चेंज करके बोल सकते हैं, why did you call me? तुमने मुझे फ़ोन क्यों किया, क्या किस काम के लिए किया? अगर कोई आपसे बिना बताए कहीं चला गया है या फिर आप साथ में हैं और वो चले गए हैं, तो आप क्या कहेंगे? Why did you leave without informing me? मतलब तुम मुझे बिना बताए क्यों चले गए?
अगर किसी ने आपको पार्टी पे इनवाइट किया है बट वो ये बताना भूल गए कि पार्टी है कहाँ पे, तो आप कह सकते हैं where is the party, party कहाँ पर है। अगर टाइम भूल गए तो when is the party. Test के नाम पे तो सारे बच्चों को परेशानी होती है, मुझे भी होती है। जब मेरे टेस्ट होते हैं तो मुझे भी लगता है क्यों देने पड़ रहे हैं टेस्ट। तो हम अपने टीचर से पूछते हैं कि कितने टाइम में ख़त्म होगा। अब आप अपने english टीचर से कैसे पूछेंगे? How much time do I have to finish the test? मेरे पास कितना टाइम है ये टेस्ट फिनिश करने के लिए। अगर कोई आपसे लड़ाई कर रहा है, या फिर ये क्वेश्चन तो मम्मियों के लिए ही है बेसिकली, वो अगर पूछना चाहें कि क्यों लड़ रहे हैं उनके बच्चे किसी से या किससे लड़ रहे हैं, with whom were you fighting yesterday, किससे लड़ रहे थे तुम कल। अगर आप किसी से मिले हैं और आपको उनका प्रोफेशन पूछना है, या फिर आपको ये भी पूछना है कि वो क्या बिजनेस करते हैं, बट याद रखिए आपको ये नहीं पता कि वो बिजनेस करते हैं, तो हमेशा हम प्रोफेशन लगा के ही क्वेश्चन पूछते हैं। What is your profession, तुम्हारा क्या प्रोफेशन है। जनरली प्रोफेशन जब हम क्वेश्चन में पूछते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप क्या काम करते हैं, क्योंकि हम सीधा नहीं पूछ सकते कि आप बिजनेस करते हैं या जॉब करते हैं, तो प्रोफेशन लगाने से आप अच्छे साउंड करते हैं। एक क्वेश्चन मैं बीच में मिस कर गई। जब मम्मी ने पूछा कि तुम किससे लड़ रहे थे कल और आपने झूठ बोल दिया, तो मम्मी आगे क्या पूछेंगी? Am I suppose to believe you, क्या मुझे तुम पे विश्वास करना चाहिए? मेरी मम्मी तो ये हमेशा ही करती हैं, am I suppose to believe you. अगर आप किसी से, के साथ मैच देख रहे हैं या किसी से किसी मैच के बारे में बात कर रहे हैं, क्रिकेट हो या फुटबॉल हो या टेनिस हो, तो आप उनसे ये पूछ सकते हैं, which is your favourite player in the team, team में तुम्हारा फेवरेट प्लेयर कौन है। अगर कोई कॉन्टेस्ट चल रहा है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, या आप टीवी पे कोई रियलिटी शो देख रहे हैं किसी के साथ, तो आप उनसे उनका ओपिनियन पूछ सकते हैं, who do you think will win the contest, मतलब तुम्हें क्या लगता है कौन कॉन्टेस्ट जीतेगा। इससे बात भी शुरू होगी और आप देखते देखते बोर भी नहीं होगे। अगर आपको पूछना है किसी को कि वो साथ में आपके मार्केट चलेंगे या नहीं, या कहीं भी आपको जाना हो, तो आप पूछ सकते हैं, will you come to the market with me, क्या तुम मेरे साथ मार्केट आओगे। ऐसे ही अगर आपको मूवी देखना हो तो मार्केट को मूवी से रिप्लेस कर दीजिए, या फिर आपको कहीं भी किसी के साथ जाना हो तो आप इस सेंटेंस का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सामने वाले की ड्रेस बहुत पसंद आ गई है और आपको उसको भी इम्प्रेस करना है कि सिर्फ वो ही अच्छे नहीं हैं, आपको भी कुछ आता है, तो आप कैसे पूछेंगे, for how much did you buy this dress, तुमने ये ड्रेस कितने में खरीदी।
तो ये थे थोड़े daily conversation के क्वेश्चंस जो हमने आज सीखे। होप आपको सारे समझ आए हों। अगर कोई भी डाउट है तो मुझे नीचे कमेंट में पूछिए या फिर मेल भी कर सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए Keep learning.